Welcome back to my YouTube channel Billing Engineer Civil. आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो reinforcement है प्लिंथ बीम की लगी हुई है। तो हम एक बीम पे जाएंगे और उसको ड्राइंग से हम क्रॉस चेक करेंगे कि reinforcement जो है एज़ पर साइट कैसे यूज़ होती है। तो ये हमारा बीम है, तो बीम की लोकेशन, ये हमारा बीम है PB111। तो इसको हम reinforcement डिटेल पे जाएंगे PB1। तो इसमें बॉटम में आप देख सकते हैं इसमें 3 बार्स इसमें जो है वो ऑल थ्रू है और सेंटर पे दिखा रहा है कि 5 बार 16 mm के है, तो 3 बार्स ऑल थ्रू जाएंगे और 2 जो बार्स है वो एक्स्ट्रा होंगे। तो अगर हमें बीम देखेंगे यहाँ पे 1 2 3 बार्स इसमें 16 के है और उसके बाद यहाँ से 1 और 2 ये हमारे एक्स्ट्रा बार्स है। तो ये इस एंड तक चलेंगे। इस एंड पे भी 2 बार जो है वो 16 mm के है और बॉटम के 3 जो वो ऑल थ्रू जा रहे हैं। ये हमारा कॉलम का एंड है। तो अगर हम टॉप में देखेंगे, टॉप में इसमें दिखा रहा है सेंटर में 2 बार 16 mm के और 1 12 का। तो हम यहाँ देख सकते हैं कि जो हमारी टॉप reinforcement है इसमें 1 और 2 16 mm के है और 1 बार जो है वो 12 mm का है। उसके बाद जो हमारे एंड्स हैं 2 20 के और 1 16 का एक्स्ट्रा है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं ये हमारे टॉप बार्स है, ये 3 1 2 3 और फिर जो टॉप के एक्स्ट्रा है 1 20, ये 1 और 20 यहाँ पे है और 1 जो है वो 16 का है। तो ये हमारा कंटिन्यू जा रहा है बीम के एंड पे। तो फिर अगर स्टेरअप्स हम देखेंगे, इसमें यहाँ पे दिया हुआ है ए 4 फीट 4 इंच, फिर बी और इस साइड में भी ए लिखा हुआ है 4 फीट 4 इंच। तो जो ए हमारा है वो डिटेलिंग हमें यहाँ पे दी हुई है।
A 2 legged 8 dia at the rate of 4 inch, 2 legged 8 dia at the rate of 8 inch। तो जो यहाँ पे स्टेरअप्स की स्पेसिंग होगी एंड से लेके यहाँ तक वो हमारी होगी 4 इंच और इसके बाद जो है वो 8 इंच आएगी। और जो फिर ये वाला एंड है इसमें भी 4 फीट 4 इंच तक जो हमारी स्पेसिंग होगी वो हमारी 4 इंच होगी। और ये स्टेरअप जो है ये 2 लेग्ड है। तो ये डिटेल इसी तरीके से सारे जो प्लिंथ बीम है एज़ पर ड्राइंग बंधे हुए हैं। होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा।